Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फ्रेश एडमिशन और री रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट के बारे में। जैसा कि आप लोग को पता है कि जुलाई 2023 सेशन के लिए फ्रेश एडमिशन करने का लास्ट डेट और री रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट दोनों का ही लास्ट डेट पंद्रह जुलाई तक रखा गया without any late fine. Now पंद्रह जुलाई आने में बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में फिर से स्टूडेंट के अंदर यही डाउट है कि क्या फ्रेश एडमिशन करने का लास्ट डेट और री रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट एक बार फिर से Extend किया जाएगा या नहीं किया जाएगा और उसका क्या पॉसिबिलिटीज है। तो पहले हम लोग फ्रेश एडमिशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो, जुलाई दो हज़ार तेईस सेशन के लिए फ्रेश एडमिशन करने का लास्ट डेट जो अभी के लिए पंद्रह जुलाई तक रखा गया है, इसको फर्दर कंफर्म Extend किया ही जाएगा और उसका रीजन है। जैसे कि मैंने आप लोग को प्रीवियस टाइम पे भी बताया था कि IGNOU में हर सेशन में न्यू न्यू कोर्सेज लॉन्चेज होते हैं और जब भी न्यू कोर्स लॉन्च होता है तो उसमें एडमिशन लेने के लिए टाइम दिया जाता है, उसका एडवर्टीजमेंट के लिए स्टूडेंट तक पहुंचाने के लिए उसमें टाइम दिया जाता है। अभी तीस जून जब लास्ट डेट रखा गया था उससे दस दिन पहले आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे एमएससी के कोर्सेज लॉन्च किए गए थे IGNOU की तरफ से। MSc in physics, MSc in geography, MSc in chemistry, MSc in zoology, ये सभी कोर्सेज लॉन्च किए गए थे। अभी आ, कुछ दिन पहले फिर से PG diploma in environmental studies launch किया गया है जस्ट कुछ दिन पहले, एंड इसका बहुत जोरों शोर से एडवर्टीजमेंट चल रहा है हर एक एक जगह पे, चाहे वो ट्विटर हो, Facebook हो या बाकी अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, वहां पे भी इस कोर्स का बहुत ज्यादा प्रमोशन चल रहा है, PG diploma in environmental studies. इसके अलावा भी और भी बहुत सारे IGNOU ने अभी पीजी डिप्लोमा कोर्सेज लॉन्च किए हैं जुलाई दो हज़ार तेईस सेशन के लिए। और जब भी लास्ट डेट से पहले न्यू प्रोग्राम लॉन्च किए जाते हैं तो फिर लास्ट डेट को खत्म नहीं किया जाता है, उसको और फर्दर Extend किया जाता है, क्योंकि जितने भी प्रोग्राम IGNOU लॉन्च करता है उसका एक सर्टेन टारगेट रहता है कि इतने स्टूडेंट का एडमिशन उसमें लेना है, और जब तक वो टारगेट पूरा नहीं होता है तब तक डेट को Extend किया ही जाता है। ठीक है, तो अभी कुछ दिन पहले ही इतने सारे प्रोग्राम लॉन्च किए गए हैं, तो अभी लास्ट डेट को फर्दर और Extend किया जाएगा, अभी एडमिशन बंद नहीं होगा। एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं वो ज्यादा लेट मत करना, क्योंकि सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का हर बार पहले एडमिशन खत्म हो जाता है, क्योंकि सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का हर सिक्स मंथ बाद बाद एग्जाम होता है और हर सिक्स मंथ बाद बाद उनको असाइनमेंट सबमिट करना होता है, इसलिए उसका एडमिशन पहले क्लोज हो जाता है। अब अगर सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का भी सितंबर तक अगर एडमिशन चलते रहे तो फिर उनको बुक भी पहुंचाना होता है, उनको असाइनमेंट भी बनाना होता है और दिसंबर में ही उनका एग्जाम हो जाएगा, तो उनको टाइम दिया जाता है उसके लिए, इसलिए उसका एडमिशन पहले खत्म हो जाता है। तो जितने भी स्टूडेंट को अगर ईयरली बेस्ड जितने भी प्रोग्राम है उसमें अगर एडमिशन लेना है तब तो आप लोग आराम से वेट करके एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि अभी लास्ट डेट को Extend किया जाएगा। लेकिन अगर आप सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी कि बीसीए, एमसीए, एमबीए, ये सभी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है, इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो ज्यादा लेट मत करना, एडमिशन ले लेना। लेकिन सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का भी अभी लास्ट डेट Extend किया जाएगा, पहले सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम का बंद होगा, उसके बाद से फिर बाकी जो ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है उसका एडमिशन बंद होगा। लेकिन फ्रेश एडमिशन करने का लास्ट डेट पंद्रह जुलाई के बाद से एक बार फिर से थर्टी फर्स्ट जुलाई तक कंफर्म Extend किया जाएगा ना। उसके बाद से अब हम लोग बात कर लेते हैं री रजिस्ट्रेशन का। देखो, री रजिस्ट्रेशन में रिस्क एकदम नहीं लेना है, क्योंकि री रजिस्ट्रेशन अभी लास्ट कुछ सेशन से बहुत जल्दी बंद कर दिया जा रहा है एंड IGNOU एक सर्टेन पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहा है। जैसे देखो प्रीवियस सेशन में क्या हुआ था कि बहुत बार I mean री रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट को Extend किया गया था, प्लस उसमें फाइन भी लगाया गया था, लेट फाइन, उसके बाद से फिर लास्ट डेट को बंद किया गया था। लेकिन ये जो लेट फाइन वाला चक्कर है ये हर सेशन से नहीं हो रहा है, ये जस्ट प्रीवियस सेशन में IGNOU ने लेट फाइन लगाया था, इससे पहले कभी भी लेट फाइन नहीं लग रहा था। तो ये अगर पैटर्न को आप लोग देखोगे कि पहले अभी विदाउट लेट फाइन चल रहा है, अभी लेट फाइन लगेगा, उसके बाद से फिर हम आई मीन लास्ट डेट बंद होगा, तो उस चक्कर में मत रहना, क्योंकि इससे पहले भी री रजिस्ट्रेशन को बहुत जल्दी बंद कर दिया गया है and middle of the month में ही बंद कर दिया गया है। तो री रजिस्ट्रेशन में रिस्क नहीं लेना। हालांकि अभी अगर पैटर्न के हिसाब से देखोगे तो री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट एक बार और Extend किया जा सकता है विथ लेट फाइन, ठीक है, लेकिन इसमें ज्यादा रिस्क मत लेना। और देखो री रजिस्ट्रेशन में तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, फ्रेश एडमिशन में फिर भी स्टूडेंट को इशू रहता है, यानी कि रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ रहता है तब, या फिर अदर इशू की वजह से वो लोग फ्रेश एडमिशन लेने में थोड़ा सा डिले करते हैं। लेकिन री रजिस्ट्रेशन में तो कुछ करना नहीं है, क्योंकि आपने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है और आपको बस नेक्स्ट ईयर के लिए एडमिशन लेना है, तो उसमें I don't think कि आपको डिले करके कुछ फायदा होगा। इसीलिए री रजिस्ट्रेशन में रिस्क मत लेना, क्योंकि री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट Extend होने के चांसेस 100% नहीं है, थोड़ा सा कम है, क्योंकि ऑलरेडी री रजिस्ट्रेशन को बहुत बार Extend किया जा चुका है। और री रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट एक्सटेंशन का सिर्फ दो ही रीजन रहता है जिसकी वजह से री रजिस्ट्रेशन को आई मीन लास्ट डेट को Extend किया जाता है। एक है ओटीपी प्रॉब्लम और पेमेंट प्रॉब्लम। पेमेंट प्रॉब्लम बहुत आई मीन दिनों से स्टूडेंट फेस कर रहे हैं और उसको ऑलरेडी रिजॉल्व किया गया है, अभी भी कुछ स्टूडेंट फेस कर रहे हैं, तो वो लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने बताया हुआ है कि किस तरीके से ये इशू रिजॉल्व होगा। और ओटीपी प्रॉब्लम के लिए आप सिंपली रीजनल सेंटर विजिट कर लीजिए और इंस्टेंटली उस चीज को रिजॉल्व कर लीजिए, उसके अलावा और कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो री रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट के एक्सटेंशन का उम्मीद कम है, इसलिए आप लोग कोशिश करो कि कर लेने के लिए। हालांकि आई मीन चांसेस तो है, लेकिन चांसेस कम है। फ्रेश एडमिशन का हंड्रेड परसेंट है कि वो Extend होगा ही होगा, और जब होगा उसके बाद से मैं आप लोग को चैनल पे बता दूंगा। नॉर्मली लास्ट डेट के बाद ये नोटिफिकेशन आता है, यानी कि पंद्रह जुलाई को लास्ट डेट है तो उसके बाद नोटिफिकेशन आएगा, तो उस चीज का इंतजार कर लेना और आप लोग कोशिश करो कि जितना जल्दी हो सके री रजिस्ट्रेशन करवा लो। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि कौन कौन से स्टूडेंट को जुलाई दो हज़ार तेईस सेशन के लिए री रजिस्ट्रेशन करना है, साथ ही साथ कैसे करना है उसके ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है, चाहे वो B A B com B S C के ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट हो, B A G B com G के स्टूडेंट हो या फिर मास्टर डिग्री के स्टूडेंट हो, सभी के ऊपर वीडियो बनाया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप लोग वो वीडियो देख लोगे, आप लोग को सारा चीज समझ में आ जाएगा। सो ये सब इस वीडियो में, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी Detail information मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.